नमस्ते दोस्तों तो चलिए आज हम बनाते हैं बिल्कुल देसी लंच की थाली, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तकरीबन एक घंटे में इसे बना के तैयार कर लेंगे। तो इसमें मैंने बनाया है बिहारी कढ़ी बड़ी की रेसिपी, जिसे बिना बेसन के बना के तैयार किया है। अगर आपको जब भी अगर कढ़ी खाने का मन हो तो अगर घर में बेसन ना हो तो आप इस तरीके से इस कढ़ी को बना के तैयार कर सकते हैं। पूरी वीडियो देखिएगा, जिससे कि आपको भी ये कढ़ी बना के आप तैयार कर पाएँ। और साथ में मैंने बनाया था नेनुआ की चटनी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम चोखा की तैयारी कर लेते हैं। तो प्रेशर कुकर में आलू और पानी डालकर दो से तीन सीटी आने तक इसे हम पका लेंगे और हम नेनुआ की चटनी बनाएँगे। तो सबसे पहले हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। इसके ऊपर हम इस तरह की जाली रख देंगे, जिसके ऊपर हम नेनुआ को उलट पलट कर इसे अच्छे से पका लेंगे। तब तक हमारी आलू और नेनुआ पक रहे हैं, तब तक हम चावल की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर नॉर्मल जो मैं घर में चावल खाती हूँ वही यूज कर रही हूँ। तो चावल को दो से तीन बार पानी बदल कर मैंने इसे धो लिया है। मैं यहाँ पर प्रेशर कुकर में चावल बना रही हूँ, आप चाहे तो भगोने में भी बना सकते हैं। तो जितना मैंने चावल लिया है उसका डबल मैंने यहाँ पर पानी ले लिया है। ढक्कन बंद कर कर हम इसे एक सीटी आने तक पका लेंगे। अभी गैस के चूल्हे के ऊपर दोनों तरफ, एक तरफ तोरी और एक तरफ आलू पक रहे हैं। तब तक हम इस चावल को इस इंडक्शन पे चढ़ा देंगे। तब तक हमारे चावल भी बनके तैयार हो रहे हैं। और तोरी को आपको इस तरह से उलटते पलटते रहना है बीच बीच में, जिससे कि सभी तरफ से अच्छे से पक जाए। तब तक हम कढ़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम मिक्सी का जार ले लेंगे। यहाँ पर जो चना दाल है उसे मैंने दो से तीन घंटे पहले इसे भिगो दिया है, ये अच्छे से भीग चुके हैं। तो हम यहाँ पर मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें हम चना का जो दाल होता है वो डाल देंगे। इसमें एक हरी मिर्च डालेंगे, कुछ कलियां लहसुन इसमें ऐड कर देंगे, एक इंच अदरक, एक चम्मच इसमें हम जीरा और आधा चम्मच तकरीबन इसमें काली मिर्च पाउडर डालेंगे। इसमें हम बस थोड़ा सा पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी ना डालें। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का हमें इन दाल का पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। तो इस तरह के हमें इसे बना के तैयार कर लेना है। मैं यहाँ पर जो कढ़ी है उसे कढ़ाई में बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पर कढ़ाई ले ली हूँ। अगर आप भगोने में बनाएं तो वो भगोने ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम तकरीबन एक कप दही लेंगे और दो से तीन चम्मच हम भरकर इसमें जो दाल का पेस्ट है वो लेंगे, उसे अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। आपको पतला कढ़ी पसंद हो तो ज़्यादा पानी डालें, अगर गाढ़ा हो तो कम पानी डालें। तो इसमें हम स्वाद अनुसार नमक इसमें ऐड कर देंगे और दो चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कढ़ी का जो घोल है वो बनके तैयार है तो इसे आप साइड में रख लेते हैं, तब तक हम पकौड़े की भी तैयारी कर लेते हैं। तो जो चने दाल का जो पेस्ट है उसे हम एक बॉल में निकाल लेंगे और इस दाल के पेस्ट को हम चम्मच की हेल्प से अच्छे से तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए इसे हम फेंटेंगे, जिससे कि हमारे पकौड़े बहुत ही फूले फूले बनेंगे। और इसमें हम एक मीडियम साइज़ का जो प्याज है उसे बारीक काट के डालेंगे। इसमें हम स्वादानुसार नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर इसमें ऐड करेंगे, थोड़ी सी धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा हम अजवाइन इसमें डालेंगे। और यहाँ पर एक हरी मिर्च है उसे हम बारीक काट के डालेंगे। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा जो कढ़ी के जो पकौड़ा है उसका बैटर बनके तैयार है। तो चलिए इधर हम सबसे पहले कढ़ी को गैस का फ्लेम पे रख देंगे और हाई फ्लेम करके इसे हम बीच बीच में चलाते हुए इस कढ़ी में एक उबाल लेके आएँगे। जब तक कढ़ी में उबाल आ रहे हैं तब तक हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, एक टमाटर, कुछ कलियाँ इसमें मैंने लहसुन का यूज किया है। जो प्याज है उसे हम बारीक बारीक काट लेंगे और साथ में हम टमाटर को भी बहुत ही बारीक बारीक काटेंगे और लहसुन को भी हमें बारीक बारीक काट लेना है। इस तड़के से आपकी जो कढ़ी है उसका स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। तो अगर आप कढ़ी बनाते हैं उसमें तड़का नहीं इस तरह से लगाते हैं तो ज़रूर तड़का लगा के देखिएगा, आपकी जो कढ़ी है उसका स्वाद काफ़ी बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर हम लहसुन को भी बिल्कुल बारीक बारीक इस तरह से चॉप कर लेंगे। मैंने बीच बीच में कढ़ी को चलाते रहा है तो देख सकते हैं यहाँ पर जो कढ़ी है इसमें अच्छे से इस तरह से उबाल आ गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसे दूसरे तरफ इसे हम लो फ्लेम करके कढ़ी को आराम से उबलने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम पकौड़े की तलने की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम कढ़ाई में तेल डाल लेंगे और तेल को हमें गर्म कर लेना है और इसमें हम पकौड़े के जो बैटर है वो छोटे-छोटे पकौड़े इसमें डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर उलट पलट कर हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। जैसे ही पकौड़े एक तरफ से अच्छे से गोल्डन कलर आ जाए तो इसे पलट ले। तो देख सकते हैं ये हमारे जो पकौड़े बिल्कुल अच्छे ढंग से फ्राई हो चुके हैं। तो इसे अब हम तेल से बाहर निकाल लेंगे। मैं जब भी कढ़ी बनाती हूँ तो ये जो पकौड़े हैं मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बनाती हूँ। ऐसे भी ये पकौड़े खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। जब भी अगर घर में अगर आपके यहाँ बेसन ना हो तो इसी तरह दाल से आप पकौड़े बना सकते हैं। कढ़ाई में तेल ज़्यादा है तो मैं तेल को निकाल रही हूँ, क्योंकि इसी कढ़ाई में हम कढ़ी के लिए तड़का तैयार करेंगे। तो तेल हमारी गर्म है तो यहाँ पर मैं तड़के में करी पत्ता, सूखी लाल मिर्च, कटी हुई लहसुन, साबुत धनिया, राई और जीरा इसमें डालेंगे। आपके पास हींग हो तो वो भी ज़रूर डालें। तो यहाँ पर सारे मसाले को अच्छे से पकने देंगे। उसके बाद हमने जो प्याज काट के रखा था वो प्याज इसमें डाल देंगे। प्याज को हमें हल्का सा गोल्डन कलर आने तक इसे हमें भून लेना है। देख सकते हैं इस तरह से जब प्याज आपका गोल्डन कलर हो जाए तो इसमें आप कटी हुई टमाटर ऐड कर दें और इसमें हम बस थोड़ा सा नमक डालेंगे जिससे कि प्याज जल्दी से गल जाए। और इसमें हम तकरीबन एक चौथाई चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी और नमक डालकर इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। आपकी कढ़ी में अच्छा सा कलर आए तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ज़रूर डालें, जिससे कढ़ी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसे हमें थोड़ी देर के लिए इसे भून लेना है। तो देख सकते हैं हमारी जो कढ़ी का तड़का है जो बनके तैयार इस तरह से हो गया है। तो कढ़ी भी हमारी इधर तैयार हो चुकी है। इसमें हम पकौड़े ऐड कर देंगे। इसमें थोड़े से पकौड़े मैं बचा के रख रही हूँ और साथ में हम यहाँ पर जो तड़का तैयार करके रखे थे वो तड़का भी इसी में हम डाल देंगे। और इन सबको डालने के बाद हमें एक उबाल लेके आना है। जैसे ही कढ़ी एक उबल जाए तो आपको गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। बहुत ज़्यादा पकौड़े डालने के बाद कढ़ी को ना उबालें, नहीं तो आपके पकौड़े बिखर सकते हैं। तो यहाँ पर कढ़ी भी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब चोखा बनाने की तैयारी कर लें। ऐसे तो मैं तीज की जो थाली रेसिपी आपके साथ शेयर की थी उसमें चोखा बनाने की रेसिपी बताई थी, लेकिन जो नए लोग हैं वो भी देख लें मैं किस तरह से चोखा बनाती हूँ। तो यहाँ पर तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने के बाद दो से तीन सूखी लाल मिर्च डालेंगे। उसे हल्का सा क्रिस्पी होने तक इसे हमें तेल में अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो जैसे ही इसका कलर चेंज होने लगे तो हमें इस लाल मिर्च को हमें तेल से बाहर निकाल लेना है और इसी तेल में हम पंद्रह से बीस करी पत्ता होता है उसे हमें तेल में अच्छे से इसे क्रिस्पी होने तक हम तेल में फ्राई कर लेंगे। और हम एक बड़े साइज़ का प्याज तेल में डालकर उसे हमें भून लेना है। जब तक इसमें गोल्डन कलर आ रहा है तब तक हम उबले हुए आलूओं का छिलका निकाल लेंगे। और हम चोखा में इसके स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक ऐड करेंगे। जो हमने मिर्च और करी पत्ता को फ्राई करके रखा था उसे नमक डालकर अच्छे से हाथ से क्रश कर कर लेंगे और उबले हुए आलू को भी हम हाथ से अच्छे से मैश कर लेंगे। और बीच-बीच में हम प्याज को भी चलाते रहेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर प्याज में अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। तो हमारा प्याज भून के तैयार है। तो हमने जो आलू मैश करके रखा था वो कढ़ाई में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर आलू में प्याज अच्छे से मिक्स हो गया है। तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इस चोखे को बाहर निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमारा चोखा भी बनके तैयार हो चुका है। तो इधर हम नेनुआ की चटनी की तैयारी कर लेते हैं। तो हमने इस नेनुआ को उलट पलट कर इस तरह से अच्छे से मैंने आग के ऊपर इसे भून लिया था। आप इसके ऊपर जो ये काले इसके छिलके जो जले हुए हैं उसे आपको अच्छे से निकाल लेना है और एक बर्तन में आपको पानी में इसे डालकर हल्का हल्के हाथों से इसे रगड़कर जो इसके ऊपर इसके जले हुए जो छिलके हैं उसे भी हमको इस तरह से निकाल लेना है। तो देख सकते हैं इस तरह से नेनुआ को हमें साफ़ कर लेना है। इधर हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इसके ऊपर हम इस तरह से सूखी लाल मिर्च को इसे पका लेंगे। आपको जितना तीखा पसंद हो उस अनुसार आप इसमें लाल मिर्च को ऐड कर सकते हैं। आप चाहे तो हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह से भुनी हुई जो लाल मिर्च होती है उसका स्वाद इस चटनी में बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पर हम सूखी लाल मिर्च इसमें ऐड कर देंगे, कुछ कलियाँ इसमें हम लहसुन डाल देंगे और दो हरी मिर्च भी डालेंगे और इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और इसमें हम तकरीबन एक चौथाई चम्मच इसमें कच्ची सरसों का तेल डालेंगे और बस थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका ढक्कन बंद कर कर बहुत ही टेस्टी सा हमारा नेनुआ की चटनी बनके तैयार है। ऐसे तो इसे गांव में चूल्हे की आग पे इसे पकाते हैं तो उसका स्वाद और भी अच्छा आता है। अगर आप नेनुआ की चटनी अगर आपने खाई है तो कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। तो इधर देख सकते हैं चावल भी हमारे बनके तैयार है। तो चलिए अब इस लंच की थाली को हम लगा लेते हैं। अगर मेरी ये lunch thaliidea आपको पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो देख सकते हैं जो हमारी Binabesankikadhi इस तरह से बनके तैयार है, लग रही है ना टेस्टी। तो चलिए इसे भी हम थाली में लगा लेते हैं। मेरे घर में जब भी कढ़ी बनती है तो उसके साथ चोखा ज़रूर बनता है, बिना चोखे का कढ़ी हमारे यहाँ नहीं खाया जाता है। तो यहाँ पर मैं चटनी को रख रही हूँ, साथ में हमने पकौड़ा जो तल के रखा था वो भी रख लूँगी। तो देख सकते हैं जो पूरी थाली हमारी बनके तैयार हो गई है। तो मेरी ये lunch thaliidea आपको कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताइएगा।